बोलो श्री Prannath प्यारे की। श्री महामति कहे इन चरण को राखो रू के अंतस्करण, या रूह नैन की पुतली बीच राखो तीन तारन, बीच राखो तीन तारन। प्रकरण नौ चौपाई सात सौ श्री राज्जी का सिंगार तीसरा। फिर फिर स्वरूप जो निरखिए।
श्री महामती जी के धाम हृदय में विराजमान धामधनी अक्षरातीत का सागर ग्रंथ में तीसरे श्रृंगार का वर्णन कर रहे हैं और उसकी पहली ही चौपाई में कहा जा रहा है, फेर फेर स्वरूप जो निरखी है। Tartam-Vani सब सुंदर साथ को, सभी ब्रह्मात्माओं को यही प्रबोध करती है, सूरत एक ही राखिए मूल मिलावे माहे, श्याम श्यामा जी साथ जी तले भूम बैठे हैं जाए। Tartam-Vani श्री जी का एक सिद्धांत है, सैद्धांतिक ज्ञान है और बीतक एक ग्रंथ है। उसमें तारतम ज्ञान जब से प्रकट हुआ, ब्रह्मात्माओं का आगमन हुआ, उसके बाद तारतम ज्ञान का अवतरण हुआ, श्यामा जी को तीन बार दर्शन हुए। चौथे दिन की लीला समाप्त होने के उपरांत पांचवें दिन की लीला शुरू हुई। इंद्रावती के हृदय में युगल स्वरूप विराजमान हुए और परनाजी तक पहुंच करके जो ब्रह्मलीला हुई वो सारा वृत्तांत ये केवल सिद्धांत नहीं है, ये मौखिक और कथित ज्ञान नहीं है। हमारे हादी Satguru महाराज हकी सूरत श्री Prannath जी के रूप में दूसरे जामे में जो लीला की, ये उनकी जीवनी है, ये उनका हकीकत ज्ञान है। जो भी सुंदर साथ अपनी आत्मा का साक्षात्कार करना चाहता है, परात्म का साक्षात्कार करना चाहता है या युगल स्वरूप को देखना चाहता है, अध्यात्म की अंतिम मंजिल में अपना खूंटा गाड़ना चाहता है, उसके लिए एक सैद्धांतिक ज्ञान चाहिए। उसके लिए तो Tartam-Vani है, और Tartam-Vani हमें जो निर्देशन करती है उसका बार-बार हमें अनुसरण करना हमारा कर्तव्य है। लेकिन कई सुंदर साथ बहुत सरलता के साथ ये कह देते हैं कि Tartam-Vani को हमने बहुत बार पाठ किया है, सारी चौपाइयाँ हम जानते हैं, समझते हैं, इसके अर्थ भी आते हैं, हमने टीके पढ़े, भावार्थ पढ़ लिए हैं, बीतक हमने सुन लिया है या हमने सुना लिया है, सारे प्रसंग हमें याद हैं। याद होना बहुत अच्छी बात है, पढ़ लेना बहुत अच्छी बात है, समझ लेना उससे भी और ज़्यादा अच्छी बात है, लेकिन इतना ही होना सब कुछ और हमारे लिए पर्याप्त नहीं है। आप मेरी बात को नहीं समझ पाए होंगे, एक दृष्टांत से समझ लीजिए। आप डॉक्टरी करने चले गए और डॉक्टरी करने के लिए आपने 20 वर्ष 25 वर्ष तक कठोर अध्ययन किया और इतना अध्ययन करने के पश्चात अंतिम में जो आपका फाइनल रिजल्ट आना है उसमें आपने 100 में 100 नंबर प्राप्त कर लिए। आप ए ग्रेड के डॉक्टर बन गए, लेकिन आपने किताब को पढ़ लिया है और लिखित रूप में परीक्षा दिया है, मौखिक रूप में परीक्षा दिया है। उस रिजल्ट के आधार पर यदि आपको किसी मरीज के पास ब्लेड और चाकू सब कुछ लेकर के, औजार लेकर के भेज दिया जाए तो एक सामान्य से ऑपरेशन करना भी होगा तो उस बीमारी को आप मार डालेंगे, आप जिला नहीं सकते। उसके लिए आपके पास प्रैक्टिकल चाहिए, अभ्यास चाहिए। इसी तरह से आप जहाज चलाना सीख गए, उसमें भी आपने 100 नंबर प्राप्त कर लिए, लेकिन जब तक आप उसका अभ्यास नहीं करेंगे तब तक आप जहाज नहीं चला सकते, चाहे आपने 100 नंबर क्यों प्राप्त नहीं किए हो, आप कईयों को परीक्षा क्यों नहीं दिलाते हो। उसी तरह से ये बीतक श्री जी और Satguru की बीतक केवल हमें सुनने के लिए नहीं है। आप Tartam-Vani को पढ़ लेते हैं, उसके बाद में ध्यान में बैठ जाते हैं। ध्यान में बैठने के बाद में आप चाहते हैं कि हम आत्मा साक्षात्कार कर लें, परात्म को देख लें और युगल स्वरूप को देख लें, क्योंकि Tartam-Vani यही कहती है। सवेरे उठ करके अर्जी बोलते हैं तो उसमें कहते हैं, निस दिन ग्रही Prem सो श्री युगल स्वरूप के चरण निर्मल होना यही सो और धाम वर्णन। आपको निर्मल होने के युगल स्वरूप को हृदय में धारण करना पड़ेगा। तो ये सागर की ये वाणी भी यही कह रही है, फेर फेर स्वरूप जो नहीं रखिए। फेर फेर का तात्पर्य होता है बार बार।
खाते पीते उठते बैठते सोवत सुपन जागृत, दम न छोड़े मासुक के जाकी असल हक निस्वत। जिन परमात्माओं की असल परातम मूल मिलाव में है, जिनका मूल संबंध धामधनी से है, उनको खाते हुए पीते हुए उठते बैठते सपने की अवस्था में भी और सोते हुए और जागृत अवस्था में भी दम न छोड़े मासुक के, क्या यह संभव है? चलो खाते हुए भी आप अंदर ही अंदर जाप कर सकते हैं, स्मरण कर सकते हैं, राज राज कर सकते हैं। सोते हुए भी निद्रा आने से पहले तो आप राज राज कर सकते हैं और उठने के बाद में भी आप राज राज कर सकते हैं। सोने के बाद में तो हमारी गुण अंग इंद्रियां क्या कर रही है कि काम नहीं कर रही है, खुद को ही पता नहीं चलता कि हमारे सांसें चल भी रही है या नहीं भी चल रही है, वो भी पता नहीं होता। आप किसके घर सोए हैं, कौन से बिस्तर में सोए हैं, आपके बगल में कौन सोया है, ये भी नहीं जानते। तो कैसे ये संभव है कि हम दम न छोड़े मासुक के, एक पल भी हम राज्य को न छोड़ें? तो उसके लिए हमें निरंतर अभ्यास चाहिए। किसी एक व्यक्ति को आप इतना डरा दीजिए ताकि उसको खाना भी अच्छा ना लगे, पीना भी अच्छा न लगे और नींद भी ना आए। तो उस समय वो कुछ भी याद नहीं करता, जिस बात से वो डरा हुआ है केवल उसी की चिंतन करता है कि मेरी फांसी होने वाली है, मुझे जेल होने वाली है, या फिर मैं मरने वाला हूँ, मुझे सर्प ने काटा है, मुझे बिच्छी ने काटा है, कुछ भी हुआ हो, केवल उसी का चिंतन करता है। और सपने में भी उसको वही सपना आता है, जागृत अवस्था में भी वो वही चिंतन करता है, खाता पीता जो भी करता है तो वही होता है। तो उसी तरह से यदि हम बार बार इतना एकाग्र हो जाएं, हम अपने मन चित्त को इतना एकाग्र कर लें कि जागृत अवस्था में तो युगल स्वरूप याद आए ही आए, लेकिन सोए हुए अवस्था में और सपना की अवस्था में, क्योंकि जहां बहुत अधिक भय होता है वो स्थिति और जहां अधिक प्रेम होता है वो स्थिति अलग होती है। प्रेम में आप जब सो जाएंगे तो निश्चिंत होकर के सो जाएंगे, आपको कोई भय नहीं रहता। लेकिन आपके हृदय में यदि चिंता है तो सपने की अवस्था में और निद्रा अवस्था में भी आपको वो चिंता सताई जाती है। तो प्रेम की अवस्था में तो ये भी नहीं हो सकता कि आप सोते हुए याद कर लें, सपने में याद कर लें, तो इसका निवारण बाद में होगा। लेकिन यह जब कहा जा रहा है कि बार बार स्वरूप को देखिए, तो मैं कुछ लॉजिक बात करूंगा आपसे।
कुछ सुंदर साथों की मान्यता है, जब हम परमधाम से आए हैं, हमारी परात्म परम धाम के अंदर मूल मिलाव के अंदर है और राज्य से हमारा संबंध है, मूल संबंध भी है, तो राज्य चाह करके भी हमें परमधाम से तो नहीं निकाल सकते। Satguru के समय में, श्री जी के समय में, जब बिहारी जी साक्षात धामधनी बन करके गद्दी पर विराजमान हो गए थे और उन्होंने कह दिया कि कई सुंदर साथ को धर्म से निष्कासित कर दिया और ये कह दिया कि तुम आज से सुंदर साथ नहीं हो, तुम्हें सुंदर साथ से तो निष्कासित कर दिया, लेकिन परमधाम से भी निष्कासित कर दिया, अब तुम परमधाम नहीं जा सकते। ब्रह्मवाणी नहीं थी, सुंदर साथ बहुत डर गए, लेकिन आज वो डर नहीं है। सुंदर साथ को ये पता है कि राज्य हमें किसी भी कीमत पर नहीं छोड़ सकते। राज्य चाह करके भी जीव सृष्टि को मूल मिलावे के अंदर नहीं ले जा सकते, और जो मूल मिलावे में जिसकी परात्म है उसको संसार में नहीं छोड़ सकते, ब्रज में नहीं छोड़ सकते, रास में नहीं छोड़ सकते। तो हमें किसी की क्या आवश्यकता है, डरने की क्या आवश्यकता है? जब हमारी ही परात्म मूल मिलावे में है तो हमारी आत्मा यहाँ से जागृत होगी और हमारी सुरता यहाँ से लौटेगी, तभी तो परात्म की जागृति होगी। और परात्म की जागृति कब होगी? पौड़े भेले जागसी भेले खेल देखा सब एक। सबकी आत्माएं फरामोशी में एक साथ पड़ी, सब साथ में माया के संसार में आए, वापस जाएंगे तब भी सब एक साथ में जाएंगे। तो आपकी आत्मा को कैसे छोड़ेंगे? तो हमें चितवनी करने की आवश्यकता क्या है? जब जीव सृष्टि हजारों लाखों साल तक भी अगर ध्यान करती रहे, उसको मूल मिलावा नहीं मिलना, परमधाम के अंदर नहीं पहुंचना, और आपकी परात्म वहां पर है तो आपकी परात्म की जगह कोई ज्यादा ही ध्यान करने वाला परात्म के अंदर चला जाए, ये भी तो संभव नहीं है। जब ये दोनों संभव है, जब Tartam-Vani हमें ये निर्धारित कर रही है, तो सुंदर साथ का ये तर्क है कि हमें ध्यान करना ही पड़ेगा, अन्यथा हम परम धाम नहीं जाएंगे। ये क्यों अनिवार्य है? किसी भी समस्या का समाधान खोजने के लिए यदि आप अपने आप में चिंतित होते रहेंगे हमेशा और केवल Tartam-Vani का पाठ ही पाठ करते रहेंगे, राज जी मुझे ये शंका है, मेरा, मेरी शंका का समाधान कर दीजिए, पाठ करने लग जाइए, तो नहीं होगा। पाठ करने से आपकी अंतरात्मा शुद्ध तो हो सकती है, आप भाव विह्वल हो सकते हैं, लेकिन जो आपकी समस्या है उसका समाधान हो ही जाए अनिवार्य नहीं है।
जो मंजिल तक पहुंचे हैं उनके साथ भी तो ये समस्या आई होगी, उनके साथ भी ये समस्या रही होगी। और जब तक मंजिल में नहीं पहुंचा जाता तब तक समस्याओं का समाधान नहीं हो जाता। आप उनके पीछे जाइए। पिया की अति प्रसन्न तीन बेर दिए दर्शन। श्यामा जी को राजी ने तीन बार अपना स्वरूप दिखाया और उनके सारे समस्याओं का समाधान किया। उसके पश्चात हक्की सूरत श्री प्राणनाथ जी के रूप में पन्ना जी तक जो लीला होती रही, हमारे आदर्श परमहंस ब्रह्मणियों ने, अग्रणी सुंदर साथ ने वो कार्य किया। इस शरीर में रहते रहते युगल स्वरूप का साक्षात्कार किया, श्री जी के रूप में अक्षरातीत का दर्शन किया और जगह जगह पर जहाँ चर्चा कर रहे होते हैं, कभी किसी रूप में दिखाई देते हैं तो कभी किसी रूप में दिखाई देते हैं, कभी सदगुरु देवचंद्र जी के रूप में दिखाई देते हैं तो कभी युगल स्वरूप के रूप में दिखाई देते हैं। इस प्रकार से भी दर्शन होते रहे और ध्यान चितवनी में परमधाम की युगल स्वरूप का दर्शन होता रहा। कभी बाल मुकुंद, कभी बांके बिहारी, तो कभी अरब का स्वरूप, तरह तरह से दर्शन होते रहे। उन्होंने ये सारी समस्याओं का समाधान किया, ध्यान में बैठ करके युगल स्वरूप का दर्शन किया। तो ये सारी बात सच है, क्योंकि देवचंद्र जी के रूप में जो लीला हो रही थी उस समय जब गांगजी भाई के घर में आड़ी का लीला होती थी तो Satguru किस रूप में दिखाई देते थे? कभी बाल मुकुंद के रूप में दिखाई देते थे तो कभी बांके बिहारी के रूप में दिखाई देते थे। अब अरब में लीला हुई। अरब में कहने का तात्पर्य ये है कि 1703 में जब श्री जी की अरब यात्रा हुई तो वहां जाकर के जो दर्शन हुआ वो अलग रूप में दर्शन हुआ, जबकि वो दर्शन देने वाला स्वरूप ही राज्य का ही स्वरूप था। श्यामा जी को तीन बार दर्शन दिए तो तीन रूप में दिए, ये भी आप जानते हैं। एक बार बाल मुकुंद के रूप में दिया, एक बार बांके बिहारी के रूप में दिया और एक बार अरब के पठान के रूप में दर्शन दिया। वैसे जो तीसरा दर्शन जब हुआ तो उसमें वृतांत मुक्तावली में तो वर्णन आता है कि परमधाम का पंचबागा का वर्णन आता है। केसरिया रंग की इजार, सफेद रंग को जामा, लाल रंग की पाग, इस प्रकार से उसमें वर्णन है। परमधाम के श्रृंगार का वर्णन है। लालदास जी की बीतक में इस प्रसंग में चौपाई आती है, वह किशोर अति सुंदर खेला जो वृंदावन। जिस स्वरूप ने वृंदावन में रास की लीला की थी उसी स्वरूप ने यहाँ पर देवचंद्र जी को दर्शन दिया। इसका सीधा अर्थ ये बनता है और भावार्थ दोनों तरीके से करते हैं। एक तो कहते हैं कि जिस स्वरूप ने वृंदावन में रास की लीला की, यानी बांके बिहारी ने दर्शन दिया। और एक तरफ ये भी कहते हैं रास में लीला करने वाला कौन है? ब्रज मिने खिलाए जिन, रास मिने खिलाए तिन, धनी धाम के कहलाए जो साथ को बुलावन आए। जिस स्वरूप ने ब्रज में लीला किया अक्षरातीत के आवेश ने, उसी आवेश ने रास के अंदर बांके बिहारी के रूप में लीला किया। और वही आवेश स्वरूप ने सदगुरु देवचंद्र जी के रूप में लीला किया नौतनपुरी में, और उसी आवेश ने महामती के हृदय में बैठ करके हक की सूरत श्री Prannath जी के रूप में परना जी तक लीला की। तो लीला करने वाला तो वही स्वरूप है, तो वही अक्षरातीत का आवेश जो परमधाम से आया उन्हीं ने दर्शन दिया। खैर, तीन रूप में तीन बार दर्शन हुए हैं, लेकिन यहाँ सुंदर साथ को Tartam-Vani कहती है, सूरत एक ही राखिए मूल मिलावे माहे, श्याम श्यामा जी साथ जी तले भूम बैठे जाएं। मूल मिलावे में कौन विराजमान है? श्याम श्यामा जी साथ जी। और आजकल कई ऐसे विद्वान महापुरुष सुंदर साथ में ये कहते हैं कि हमें सुरता कहाँ लगानी चाहिए। श्री राज श्री ठकुरान जी का स्वरूप पढ़ा जाता है सवेरे, कहा जाता है श्री राज श्री ठकुरान जी प्रथम भूमि में विराजमान भये। तो अब इसका अर्थ क्या किया जाता है? श्री राज जी श्री ठकुरान जी प्रथम भूमि मूल मिलावे, रंग महल के प्रथम भूमिका मूल मिलावे में नूरी सिंहासन पर नूरी स्वरूप में कौन विराजमान है? श्री राज श्री ठकुरानी जी। और अर्थ कहाँ से शुरू करते हैं? श्री ठकुरानी जी से। ठकुरानी का अर्थ क्या होता है? ठाकुर श्री कृष्ण जी हैं और उनकी धर्मपत्नी यानी उनकी अर्धांगिनी स्वरूपा आनंद स्वरूपा श्यामा जी राधिका है, उसको ठकुरानी कहते हैं। तो जो ठकुरानी का, ठकुरानी किसकी होती है? ठाकुर जी की। और ठाकुर जी कौन है? श्री कृष्ण जी। इसीलिए परमधाम में युगल स्वरूप राधा कृष्ण जी हैं, राधा कृष्ण का ध्यान कीजिए। अर्थ को कहीं से कहीं भी कीजिए, ठीक है। आप ब्रज की भाषा बोलेंगे, ब्रज में श्री कृष्ण जी को ठाकुर जी कहा जाता है, उस आधार पर आप श्यामा जी को ठकुरानी जी यानी राधिका कहिए और श्री कृष्ण जी यानी श्री राज जी को श्री कृष्ण जी का स्वरूप कहिए।
इसमें ये एक लॉजिक है और ये एक तर्क है। आप यूपी में, पंजाब में और मध्य प्रदेश में जाइए, देहात इलाकों में जाइए और जा कर के पूछिए कि ठाकुर जी किसको, ठाकुर किसको कहते हैं। यहाँ बहुत लोग बैठे होंगे ठाकुर लोग। जो राजपूत क्षत्रिय होते हैं उनको ठाकुर कहते हैं और उनकी धर्मपत्नी भी तो ठाकुरानी होती है। तो क्या आप ठाकुर जी के आधार पर, ठाकुरानी जी के आधार पर जो उनके सर्वस्व हैं उनको ठाकुर जी कहेंगे तो वो ठाकुर जी भी तो अक्षरातीत हो जाएंगे। Tartam-Vani में सागर ग्रंथ में तीन बार अक्षरातीत के स्वरूप का वर्णन किया, जो मूल मिलाव में नूरी स्वरूप से विराजमान है। सिंगार ग्रंथ में चार बार वर्णन किया और वहां पर एक जगह मंगलाचरण में लिखा, मुख मेरे महबूब का रंग अति उज्जवल गुलाल। मेरे महबूब अक्षरातीत परब्रह्म सच्चिदानंद जो मूल मिलावे में मूल स्वरूप के रूप में जो विराजमान है, जिस स्वरूप का वर्णन किया जा रहा है मंगलाचरण के रूप में, उसका मुखारबिंद कैसा है? मुख मेरे महबूब का रंग अति उज्जवल गुलाल, अत्यधिक उज्जवल है और लालिमा से भरा हुआ है। और श्री कृष्ण जी का स्वरूप तो उज्जवल और गुलाल आप कह ही नहीं सकते। आप ये मत कहिए कि ये श्री कृष्ण जी के स्वरूप का से क्यों एलर्जी है। सब लोग ये कहते हैं श्री कृष्ण जी के स्वरूप से एलर्जी भी नहीं है, मिराज जी से भी एलर्जी नहीं है, देवचंद्र जी से भी एलर्जी नहीं है। यदि वाणी आपको ये इजाजत देती है कि यदि आवेश रूप में आकर के ब्रज में लीला करने से वो स्वरूप मूल मिलावे में हो जाएगा, तो मैं आपसे सवाल करूंगा कि रास बिहारी क्यों नहीं हो सकते? यदि ब्रज बिहारी हो सकते कि क्योंकि ब्रज में आकर के अक्षरातीत के आवेश ने लीला किया तो रास में भी तो किया, वो क्यों नहीं हो सकते? यदि दोनों हो सकते हैं तो ब्रज अरब वाला स्वरूप क्यों नहीं हो सकता? पिया की अति प्रसन्न तीन बेर दिए दर्शन। राज जी ने ही तीन बार श्यामा जी को दर्शन दिया, तो तीनों बार अलग-अलग रूप में दर्शन दिया, तो क्या मूल मिलावे में ये तीनों स्वरूप हैं? Satguru देवचंद्र जी के अंदर आए धामधनी स्वयं विराजमान हुए और गांगजी भाई ने अपने घर में ले जाकर के सेवा की। किस भाव से सेवा की? पहचान के धामधनी। प्रगट वाणी में चौपाई आती है, अपने घरों लिए बुलाए, सेवा करी बहुत चितलाए, और किस रूप में? पहचान के धामधनी। धामधनी के रूप में वो साक्षात धामधनी के स्वरूप थे और वही स्वरूप जब महामती के हृदय में विराजमान हुआ और पन्ना जी में जिनकी आरती होती है, आरती के बाद आरती बोध होता है, तो क्या कहा जाता है? हमने किसकी आरती की? यही अक्षरातीत है, यही है धनीधाम, यही मोहम्मद मेहंदी ईसा, यही पूरे मनोरथ काम।
क्या ये बीतक की ये चौपाई को गलत कहेंगे, Tartam-Vani की चौपाई को गलत कहेंगे, या हमारी भावनाओं को गलत कहेंगे? क्या कहेंगे? अब हक्की सूरत श्री Prannath जी के रूप में लीला हुई तो ये पांचों स्वरूप इनका जीव कहां पर विराजमान होगा? ये जीव आखिर मुक्त होकर के कहां जाएंगे? और ये पांचों स्वरूप के अंदर जो लीला करने वाला अक्षरातीत का आवेश था, जो ब्रज में बांके बाल मुकुंद बना, रास में बांके बिहारी बना, अरब में जाकर के मोहम्मद बना, नौतनपुरी में देवचंद्र बना, और पन्ना जी में आते आते श्री मिराज जी के अंदर श्री Prannath जी के रूप में उन्होंने अपना स्वरूप दिखा दिया कि ये मैं पांचों नहीं हूं, मैं उस अक्षरातीत का आवेश इस जागनी के ब्रह्मांड में हक की सूरत के रूप में श्री Prannath जी के रूप में हूँ। लेकिन सुंदर साथ श्री Prannath किसको समझता है? एक सज्जन ने दो दिन पहले मुझे प्रश्न किया था कि आप देवचंद्र जी और Prannath जी के संबंध को क्या समझते हैं, उनका क्या संबंध था? क्या देवचंद्र जी ने Prannath जी को तारतम नहीं दिया था? तो मैंने कहा देवचंद्र जी ने Prannath जी को तारतम नहीं दिया, Prannath जी ने मीराज जी को तारतम दिया। तो कहने लगे Prannath जी तो जब जागनी के ब्रह्मांड में आए, Satguru के समय तो Prannath जी थे ही नहीं। मैंने उनको एक चौपाई सुना दिया, तब श्रीमुख वचन कहे Prannath, ढूंढ काढ़नो अपनो साथ, माया ने आई सृष्टि ब्रह्म सो बुलावन आए हम। Prannath तो तब भी थे, जब मिराज जी का जन्म नहीं हुआ था तब भी Prannath जी थे। तो कहने लगे ये कैसे? मांगा किया राधा बाई का पर ब्याए नहीं Prannath. ब्रज में जब लीला हो रही थी तो राधा बाई से मगनी तो हुई, लेकिन विवाह नहीं हुआ। तो कहने लगे ये ब्रज मंडल में द्वापर युग में तुम श्री कृष्ण जी के साथ राधिका के साथ कौन से Prannath को जोड़ रहे हो? मैंने कहा ये उसी Prannath से जोड़ जोड़ रहा हूं जो उनके Prannath अक्षरातीत के आवेश के रूप में ब्रज मंडल में आया था, वही तो Prannath है। यदि हम मिराज जी को Prannath कहने लगेंगे तो सारी सिद्धांत हमारी समाप्त हो जाएगी। तो यहाँ बार बार कहा जाता है बेर बेर स्वरूप जो नहीं रखिए। हमें Tartam-Vani कहते कि मूल मिलावे का ध्यान कीजिए, सूरत एक ही राखिए मूल मिलावे माँ है। जो मूल मिलावे में जो स्वरूप विराजमान है उस स्वरूप का हमारे परमहंसों ने ध्यान किया, Satguru ने उसी स्वरूप का ध्यान कराया और हक्की सूरत श्री Prannath जी के रूप में पन्ना जी में जो लीला हुई, दो दो बार तीन तीन बार चौबीस घंटे में जो सुंदर साथ की सुरता को वहां तक पहुंचाया। बीतक में देखिए कि रात्रि के समय में जब युगल स्वरूप के बागा का वर्णन होता है तो वहां भी आता है केसरिया रंग को इंजार, श्वेत रंग को जामा, जो मूल स्वरूप का वर्णन है वो आता है। ब्रज में लीला करने वाला स्वरूप चौथी भहिस्त में अखंड है।
बाल मुकुंद जी का स्वरूप चौथे बहिष्ठ में अखंड है, जहां राधिका जी ग्वाल बालों के साथ बाल मुकुंद और राधिका जी लीला कर रही है। ब्रज की लीला आज भी ज्यों की त्यों हो रही है। रास में जो लीला हुई वो स्वरूप रास के अंदर पांचवें बहिष्ठ में, नीचे से पांचवां ऊपर से चौथे बहिष्ठ में रास की लीला अखंड है। वहां बांके बिहारी और राधिका जी बारह हजार सखियों के साथ आज भी ज्यों की त्यों अखंड रूप से लीला कर रही है। और जो अरब में लीला करने वाला स्वरूप तीसरे तीसरी बहिष्ठ में, जिसको मोहम्मदी बहिष्ठ कहते हैं, वो स्वरूप वहां अखंड है। और चौथे दिन में जो देवचंद्र जी के रूप में लीला हुई वो स्वरूप, और पांचवें दिन में जो श्री मिराज जी के रूप में देवापि का जीव और मरु का जीव दोनों देवचंद्र जी और श्री मिराज जी के रूप में जिन्होंने जागनी में लीला की, जिसमें श्यामा जी की आत्मा और इंद्रावती की आत्मा ने विराजमान होकर के जागनी की लीला की, ये दोनों स्वरूप सत्स्वरूप के पहले बहिष्ठ में राज्य और श्यामा जी का स्वरूप बन करके ये भी दोनों सत्स्वरूप के पहले बहिष्ठ में रहेंगे। आगे हुई न होसी कब हूँ, धनिये हमें ऐसी शोभा दई, सब पूजे प्रतिबिंब हमारे, सो भी अखंड में ऐसी भई। जो आठों जीव, आठों बहिष्ठ के सभी प्राणी, सभी योग माया के निवासी आठों बहिष्ठों के सभी के सभी जाकर के सत्स्वरूप के पहले बहिष्ठ में जो परमधाम की लीला का नकल हुआ करेगी, उसमें देवापि का जीव श्यामा जी, मरु का जीव राज्य बनेगा। जिन तनों में बैठ करके परमधाम की ब्रह्मात्माएं जागृत हुई है, वो जीव सत्स्वरूप के पहले बहिष्ठ में जिन्होंने यहाँ अपने को अंगना भाव लेकर के धनी को रिझाया, वहाँ अंगना स्वरूप धारण करके हमेशा परमधाम की उस प्रतिबिंबित लीला में हमेशा समावेश रहेंगे, उसका आनंद लेते रहेंगे। और योग माया के सभी सातों बहिष्ठ के सभी प्राणी उस सत्स्वरूप के पहले बहिष्ठ में होने वाली लीला को, यही अक्षरातीत है, यही परमधाम है, यही रंग महल है और वही लीला यहाँ हो रही है, ऐसा मान करके सभी वहीं पर उसी लीला में आनंदित होंगे। और अक्षर ब्रह्म हमेशा की तरह अक्षरातीत का दर्शन किया करेंगे और परमधाम की ब्रह्मात्माएं अपने मूल तन में जागृत होंगी। लेकिन उनको जागृत होने के लिए मूल स्वरूप अक्षरातीत के मूल स्वरूप के ध्यान चितवनी करना बहुत अनिवार्य है। पहले कहा कि जब हमारा संबंध है तो हमारी सुरता ही उस परात्म में जाएगी, तो अगर ध्यान नहीं करेंगे तो हमारी सुरता क्यों नहीं जाएगी। इसके लिए सदगुरुदेव चंद्र जी की जब लीला हो रही थी, उस लीला में उस लीला में एक दृष्टांत दिया सुंदर साथ को, बहुत अच्छा उदाहरण दिया। बिहारी जी Satguru के पुत्र रहे और देवचंद्र जी के रूप में स्वयं अक्षरातीत का आवेश लीला कर रहा था। बिहारी जी के अंदर परमधाम की आत्मा विद्यमान थी। रतन बाई की आत्मा करके वाणी में भी लिख दिया, बीतक में भी लिख दिया। जब अक्षरातीत स्वयं अपने ब्रह्मात्मा बिहारी जी की आत्मा को संसारिक रिश्ते से Satguru पुत्र हैं और अक्षरातीत के रूप में उनके पिता के तन में लीला हो रही है, तो दोनों नाता भी यदि बिहारी जी की आत्मा को जागृत नहीं कर पाए तो दुनिया में जब तक हम युगल स्वरूप का ध्यान नहीं करेंगे तब तक हमारे हृदय में परमधाम की छवि अंकित हो जाए, युगल स्वरूप बस जाए, ये कोई अनिवार्य नहीं है। क्योंकि संस्कार कैसे बैठता है? प्रकृति के अंदर जीव सबसे पहले पैदा हुआ, उसके अंदर कुछ भी नहीं था। जब शरीर धारण किया, अनेक योनियों में चला जाने लगा, कर्म करने लगा, जो देखा, जो सुना, जो किया, जो पढ़ा, जो अनुभव किया, वो संस्कार के रूप में जीव के अंतस्करण में वास करने लगा। शरीर छोड़ता है लेकिन अंतस्करण नहीं छोड़ता। कारण शरीर साथ में जाता है, दूसरी योनि में चला जाता है और संस्कार अपने पास भर लेता है। इसी तरह से लाखों लाख योनियों के जन्म जन्मांतरों के संस्कार जीव अपने हृदय में भरता है तो वही संस्कार बनता है। लेकिन आत्मा के दिल में कौन सा संस्कार है? ये इसकी अगली चौपाई है, उसमें कहा गया है कि परमधाम की आत्माओं का दिल अर्श है। तो आप समझ लीजिए कि दिल अर्श किस तरह से है कि आपके दिल में परमधाम की सारी शोभा कैसे बसी है, उसको आप थोड़े से एक छोटे से दृष्टांत के माध्यम से समझ लीजिए। पहले ही वो चौपाई सुन लीजिए कि परमात्माओं का दिल अर्श क्यों कहा है।
मोमिन दिल अर्श कया।
मोमिनों के दिल को अर्श कहा गया है। अर्श का तात्पर्य होता है जहां 25 पक्ष परमधाम सहित युगल स्वरूप की शोभा विराजमान हो। मैं उस प्रसंग से जोड़ रहा हूं, जीव के हृदय में संस्कार कैसे बना, उसी तरह से जीव जब प्रकृति के अंदर आया, प्रकृति के सारे स्थूल सूक्ष्म पदार्थों को देखा, सुना, किया, सब कुछ करने के उपरांत उसके हृदय में, उसके अंतस्करण में संस्कार बनने लगा। जीव संसार में कार्य करता है अज्ञानता की अवस्था में, तो अपने को शरीर समझ करके करता है। तो शरीर और संसार से संबंधित उसके हृदय में संस्कार बनते हैं। तो आपकी आत्मा की लीला यहाँ कोई भी शुरू नहीं हुई। आत्मा तो एक शरीर और अपने को जीव समझ करके कार्य कर रही है। लेकिन Tartam-Vani के प्रकाश में जब आप अपने को आत्मा समझ, समझने लगेंगे कि मैं एक आत्मा स्वरूप हूँ, तो उस समय आपको पता चलेगा कि मेरा मूल तन परमधाम के अंदर है और मेरे परातम ने युगल स्वरूप को देखा है, मेरी परातम को देखा है, सभी परातम के स्वरूप को देखा है, श्यामा जी को देखा है, 25 पक्ष को देखा है और वहाँ की सारी लीला का संस्कार आपकी आत्मा के हृदय में है, परात्म के हृदय में है और वही परात्म का हृदय आपकी आत्मा स्वरूप है और आपकी आत्मा के अंदर वही परात्म का सब कुछ प्रतिबिंबित है। जब आपकी आत्मा के अंदर परात्म का सब कुछ प्रतिबिंब है तो फिर चितवनी करने की आवश्यकता क्या है? फिर सवाल हुआ, जब युगल स्वरूप अंदर बैठे ही हैं, क्या श्यामा जी के अंदर युगल स्वरूप नहीं बैठे थे? 25 पक्ष का संस्कार नहीं था, वो शोभा नहीं थी? जब देवचंद्र जी ढूंढ रहे थे, वो कह रहे थे मैं कौन, कहाँ से आया हूँ, मेरा घर कहाँ है, ये सृष्टि बनाने वाला कौन है? जब ये खोज रहे थे तो क्या उनके अंदर परमधाम की शोभा नहीं थी? तब तब भी तो थी। जब मीरा जी सदगुरुदेव चंद्र जी के चरणों तक नहीं पहुंचे थे, इंद्रावती की आत्मा उनके अंदर विराजमान थी, क्या उनके अंदर ये परमधाम की सारी शोभा नहीं थी? युगल स्वरूप की शोभा नहीं थी? सब कुछ था। लेकिन अज्ञानता की एक ऐसी फरामोशी की चादर आत्मा के ऊपर पड़ी हुई है जिसके कारण वो निष्क्रिय है। उसको समझने के लिए एक बहुत बड़ी लकड़ी है, उसको जला दीजिए, वो जलते जलते उसके अंदर इतना सा अंगारा रह जाता है, बाहर पूरी तरह से राख से वो अंगारा लिपट जाता है। उस राख के ऊपर आप अपने पैर को रख भी देंगे तो नहीं जलेगा, उसकी कोई आंच आप तक नहीं पहुंच पाएगी, उसके अंदर आग है। उसी तरह से आपकी आत्मा के हृदय में परमधाम का सब कुछ है। अर्श कया दिल मोमिनु, अर्श में सब बिसात, सब कुछ है। सब कुछ होते हुए भी बाहर से जो फरामोशी की चादर लिपटी पड़ी हुई है, अज्ञानता का जो स्वरूप है, आत्मा ने अपने को जीव समझा है, अपने को शरीर समझा है, इसीलिए आत्मा की लीला तो अभी शुरू ही नहीं हुई। जब तारतम्य ज्ञान के प्रकाश में आपकी आत्मा के अंदर युगल स्वरूप जब बैठ जाएंगे, उसकी छवि जब झलकने लगेगी, 25 पक्ष परमधाम की छवि झलकने लगेगी, तो आत्मा की लीला शुरू होगी। जिस तरह से उस एक लकड़ी के अंदर का जो अंगारा है उसमें आप लकड़ियों को समेट करके आग जलाएंगे तो दूर दूर तक उसकी आंच पहुंचने लगेगी। उसी तरह से आपके धाम हृदय में युगल स्वरूप भी हैं, 25 पक्ष भी हैं, सब कुछ है, लेकिन जब तक तारतम्य ज्ञान के प्रकाश में आकर के आप धाम धनी के चरण कमल का सहारा लेकर के युगल स्वरूप का जब तक ध्यान नहीं करेंगे, जब तक हमारे अंदर वो संस्कार फिर दोबारा पुनरावृत्ति नहीं करेंगे, तब तक आत्मा की लीला शुरू नहीं होगी। बिहारी जी के अंदर भी आत्मा तो थी, लेकिन इन्हीं कमियों के कारण उन्होंने युगल स्वरूप को शायद अपने दिल में नहीं बसा पाए।
धामधनी जागने के ब्रह्मांड में सबको ये संदेश देना चाहते थे कि Satguru के पुत्र होते हुए भी, पिता पुत्र का नाता, परमधाम का दोनों नाता होते हुए भी, जब तक आपके हृदय में युगल स्वरूप की ध्यान, चितवनी और ज्ञान का प्रकाश न हो, तब तक आत्मा की जागृति नहीं हो सकती। तो सुंदर साथी ये न सोचें कि हमारी आत्मा के अंदर परमधाम की सारी शोभा है, युगल स्वरूप है, बेशक सब कुछ है, कोई कमी नहीं। Tartam-Vani कभी झूठ नहीं कहती, गलत नहीं कहती। अर्श कहा दिल मोमिनु, अर्श में सब बिसात बिहारी जी के अंदर भी थी, सकुमार बाई की आत्मा के अंदर भी परमधाम का सब कुछ था। लेकिन जब तक आप ध्यान और चितवनी में अपनी आत्मा की सुरता को परातम तक नहीं जोड़ेंगे, युगल स्वरूप तक नहीं जोड़ेंगे, वो आत्मा दोबारा दूसरा तन धारण करके ही सही तारतम ज्ञान के प्रकाश में उसको आना पड़ेगा, धनी के चरण में जाना पड़ेगा और अपना सब कुछ धनी को निछावर करके अपने धनी को दिल में बसाने के लिए ही Satguru ने यही मार्ग बताया, हक्की सूरत श्री Prannath जी ने यही मार्ग बताया और बीतक हमें यही मार्ग दर्शाती है। इसीलिए श्यामा जी ने इतना कठोर परिश्रम किया, इसीलिए महामती जी ने इतना कठोर परिश्रम किया, जिनके हृदय में युगल स्वरूप विराजमान होकर के Tartam-Vani के ये अठारह किताब किताबों का अवतरण हुआ। सब कुछ होते हुए भी सुंदर साथ को मार्ग दिखाने के लिए वो हमेशा ध्यान चिंतन में रहे। हमारे परमहंसों ने वही बताया। दुर्भाग्यवश आज कोई ऐसे हमारे मार्गदर्शक उपदेशक यदि हो जाए कि हमें परमधाम का नाता हमारे आत्मा के हृदय में है, हमारी ही आत्मा परा, उस परात्म में जागृत होगी, ये कह करके हमें ध्यान चितवनी सेवा और समर्पण की मार्ग से अलग करना चाहते हैं, तो हम उन आदर्शों के जीवन को देखें जिन्होंने अपनी आत्मा को जागृत करने के लिए, युगल स्वरूप का साक्षात्कार करने के लिए क्या किया। हक्की सूरत श्री Prannath जी ने हमें कौन सा मार्ग बताया, Satguru देवचंद्र जी ने कौन सा मार्ग बताया और हमारे हादी ने कौन सा मार्ग बताया। Tartam-Vani हमें वो निर्देश करती है। केवल चौपाइयों को एक तरफा पढ़ने मात्र से नहीं होगा, सारे प्रसंगों को मिला करके हम अपने को एक आत्मा स्वरूप में देखें और जागने के मार्ग पर चलना शुरू कीजिए और उस जागने के मंजिल तक कौन पहुंचा और उसने क्या-क्या किया वो हमारे लिए आदर्श है। इन्हीं शब्दों के साथ में मेरी सेवा यहीं पर विराम देता हूँ। अगला कार्यक्रम जो भी मन से प्रसारण होगा आप उसको स्वीकार करेंगे। बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय।
नाथ प्यारे की जय। लि, लिखी ताल ये निस्वत
अब चौपाई दोहराइए।
लिखी ताले निस्बत।
फिर फिर स्वरूप जो निरखिए,
फेर फेर स्वरूप जो निरखिए,
नैना होए नहीं त्रिपित।
नैना हुए नहीं त्रिपत।
मोमिन दिल अर्श कया,
मोमिन दिल अर्श कहा,
लिखी तालये निस्वत, लिखी तालये निस्वत।
लिखी ताले निस्बत।
बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, श्री Satguru महाराज की।
Prannath प्यारे की।